असलाम लेकम आज आपको पिशावरी कड़ाई बनाना सिखा रहे हैं जिसके लिए चिकन ली है एक किलो और एक किलो ही टमाटर ली है इनको इस तरह चंक्स में काट लिया है एक चाय का चमच कुटी हुई काली मिर्चे एक चाय का चमच नमक दो खाने के चमच अद्रक और लसन का पेस्ट छे से साथ सबुज मिर्चे एक इंच अद्रक के टुकड़े को बारी काट लिया है और आदा कप ओयल या गी यहां हमने आदा कप देसी गी गरम कर लिया है आप इसको अची तरह से मिक्स करेंगे और इसके साथ ही चिकन डाल देंगे और नमक डाल कर इसको 10 मिन तक तेज आंच पर भून लेंगे 10 मिन तक चिकन को अध्रक लसन के साथ बोन लिया है अब इसमें कुटी हुई काली मिर्चे, सबज मिर्चे और टमाटर डाल कर मिक्स करेंगे और इनको कवर करके low to medium flame पर 10 मिन तक पका लेंगे ताके चिकन और टमाटर दोनों गाल जाएं 10 मिन तक चिकन और टमाटर को पका लिया है टमाटर अच्छी तरह से गाल गे हैं अब फ्लेम को तेज करेंगे और टमाटरू के पानी को हुश्क कर लेंगे अब इसमें बारी कटी अद्रक एक से दो सबस मीर्चे गार्णिश के लिए और हरा दनिया डाल कर मिक्स करेंगे सब चीज़े मिक्स करके इसको एक से दो मिन तक दम पे रखेंगे और सर्व करेंगे पशावरी कड़ाई तयार है बहुत एज़ी और सिंपर रेस्पी आप इसको जो ट्राइ कीजेगा और बताएएगा आपकी पशावरी कड़ाई कैसी बनी अगर आपको रेस्पी अच्छी लगे तो लाइक और सबस्क्राइब करना ना बूलें अलाहाफीज